G-Campaint में Basic यानि बुनियादी Operations के टिटोरियल में खुशाम दीद। इस टिटोरियल में हम सीखेंगे मुझूदा फाइल खोलना, टेक्स्ट दाखिल करना और एडिट करना, अबजेक्ट्स को मुन्तखब, मुव, फिलिप और रोटेट करना, अबजेक्ट्स को गुरुप करना और सीध में लाना, अबजेक्ट्स को कट, कॉपी, पेस्ट और डिलीट करना, यहां मैं इस्तमाल कर रहा हूँ Ubuntu Linux OS version 12.04, G-Campaint version 0.12.10, इस टिटोरियल के अमल के लिए आपको दरजेल की इलमियत होनी चाहिए, जी केमपेंट केमिकल स्ट्रक्चर एडिटर, अगर नहीं है तो मुतलका टिटोरियल के लिए बराय महरबानी हमारी वेबसाइट पर जाएं, नई जी केमपेंट एप्लिकेशन खोलने के लिए डैश हूम पर क्लिक करें, जाहिर होने वाले सर्च बार में टाइप करें, जी केमपेंट, जी केमपेंट आइकन पर क्लिक करें, अब मौझूदा फाइल खोल कर टिटोरियल को शुरू करें, फाइल मेन्यू पर क्लिक करें, ओपन मुन्तखब करें और इस पर क्लिक करें, Files और Folders वाली विंडो खुलती है यहां से Propane नामी File मुन्तखब करें File को खोलने के लिए Open पर क्लिक करें Propane Structure के नीचे कुछ Text जोड़ते हैं Toolbox से Add और Modify a Text Tool मुन्तखब करें Text Tool Property Page खुलता है Property Page में Fields जैसे Family, Style, Size, Underline और कुछ दूसरे भी होते हैं Family Font Names की Fairest रखता है इस Fairest में नीचे जाएं मैं Family में से Arial Black मुन्तखब करूँगा Propane Structure के नीचे Display Area पर क्लिक करें आप Green Box में बंद टिम्टिमाता हुआ करसर देख सकते हैं Compound का नाम Propane टाइट करें अब Style को Bold Italic में तबदील करें Text Propane को Select करके Bold Italic पर क्लिक करें मैं Font Size 16 तक बढ़ाऊंगा Scroll करके 16 पर जाएं और इस पर क्लिक करें Text में तबदीली को देखें आगे Underline फीचर इस्तमाल करें ये Dropdown Options की Fairest रखता है None, Single, Double और Low Single मुन्तखब करें अब Text का Color तबदील करें Text का Default Color ब्लैक यानि काला है Color Area में Dropdown Arrow पर क्लिक करें आप यहां मुख्तलिफ Colors देख सकते हैं मैं Purple स्लेक्ट करूंगा हम Text की Position भी तबदील कर सकते हैं Position Field –100 से 100 तक Range रखता है अब देखते हैं कि Text कैसे तबदील होता है Text मुन्तखब करें Mouse से Up Arrow ट्राइंगल पर क्लिक करें Text उपर जाता है इसी तरह अगर हम Down Arrow ट्राइंगल पर क्लिक करें तो Text नीचे आता है अब Text को Normal सूरत में लाएं Position इलाके में Zero टाइप करें और Display एरिया पर क्लिक करें यहां आपके लिए एक मश्क है पहले टिटोरियल की तफ्वीज खोलें Structures को N-Hexane और N-Octane लेविल करें Text का Font Name, Font Size, Underline और Color तबदील करें आपकी मुकमल तफ्वीज इस तरह नजर आनी चाहिए अब Objects को मुन्तखब और Move यानी मुन्तकल करना सीखें Toolbox से Select One और More Objects टूल पर क्लिक करें Pantene पर क्लिक करें Mouse के बटन को छोड़े बगैर इसे किसी दूसरी पोजीशन में ड्राइग करें अब Mouse के बटन को छोड़ दें अब एक Object को Rotate करें Object को Rotate करने के लिए Select One और More Objects टूल पर क्लिक करें Property Page Tools रखता है Flip the Selection Horizontally Flip the Selection Vertically Rotate the Selection इन टूल्स को इस्तमाल करने के लिए Pantene पर क्लिक करें Rotate the Selection Option पर क्लिक करें Display Area पर जाएं और Mouse को Object के उपर रखें Mouse को Clockwise और Anti-Clockwise सिम्तू में गुमाएं Object की गर्दिश को देखें अब Object को पलटना सीखें Pantene structure को Horizontally पलटाएं Structure को Horizontally पलटने के लिए Flip the Selection Horizontally टूल पर क्लिक करें यहां Tutorial रोक दे और अपने आप अपना Flip the Selection Vertically इस्तमाल करें अब Objects को Group और Align यानी कतार बंद करें Object को Group करने के लिए तमाम Objects को मुन्तखब करें इसके लिए Edit menu पर जाएं Select All पर क्लिक करें या आप एक साथ Ctrl और A Keys दबा सकते हैं किसी एक शेय पर Right Click करें Context menu खुलता है Group and Slash और Align Objects ओप्शन मुन्तखब करें एक Dialog Box खुलता है Group Check Box पर क्लिक करें Align और Space Evenly Options को गैर मुन्तखब करें अगर ये मुन्तखब हैं OK के बटन पर क्लिक करें हम देख सकते हैं कि Objects एक साथ गुरुप हुए हैं अब Objects को कतार बंद करें सारे Objects को Select करने के लिए Ctrl और A दबाएं किसी एक Share पर राइट क्लिक करें Context मेन्यू खुलता है Group Properties आप्शन मुन्तखब करें Align चेक बॉक्स पर क्लिक करें Align आप्शन के पास Drop Down फेहरिस्त है आपके पास Objects को Align करने के लिए कुछ आप्शन्स हैं मैं Left मुन्तखब करूंगा OK के बटन पर क्लिक करें तबदीली देखें यहां टिटोरियल रोक दें और आप अपने खुद से दीगर Align Options के साथ Objects को Align करें अब Cut, Copy और Paste Options का इस्तमाल करना सीखें Edit Menu पर जाएं यह बुनियादी Edit Options रखता है जैसे Cut, Copy, Paste और Clear इन Options के लिए आम Shortcut Keys हैं Cut के लिए Ctrl और X Copy के लिए Ctrl और C Paste के लिए Ctrl और V जो G-Campaint में भी काम करेंगे Select One or More Object Tools इस्तमाल करके एक याल ज्यादा Objects को मुन्तखब करें Object पर क्लिक करें Cut के लिए Ctrl और X दबाएं Display Area में मुख्तलिप Position पर Object को Paste करने के लिए Ctrl और V दबाएं देखें कि जब हम Object को Cut करते हैं तो ये आपके बुनियादी मुकाम से मिट जाता है अब Display Area में किसी दूसरी जगा पर Object Copy और Paste करें Object पर क्लिक करें Copy के लिए Ctrl और C और Paste के लिए Ctrl और V दबाएं देखें कि जब हम Object कोपी करते हैं तो ये आपके बुनियादी मुकाम से नहीं मिटता Display Area को Clear करने के लिए तमाम Objects को मुन्तखब करें सारे Objects को मुन्तखब करने के लिए Ctrl और A दबाएं Edit Menu पर जाएं Clear पर क्लिक करें अपने बुनियादी स्ट्रक्चर पर वापस जाने के लिए Edit Menu पर जाएं Undo पर क्लिक करें या Ctrl और Z दबाएं Keyboard पर Delete की का इस्तमाल करके Object को मिटाने के लिए Object मुन्तखब करें Keyboard पर Delete की दबाएं अब Structure के किसी हिस्से को मिटाने के लिए Eraser Tool इस्तमाल करना सीखें Toolbox से Eraser Tool मुन्तखब करें Mouse को किसी भी Structure के पास रखें Structure का वो हिस्सा Red यानी लाल कलर में बदल जाता है इसको Delete करने के लिए Structure के Red कलर वाले हिस्से पर क्लिक करें अपना बुन्यादी Structure हासिल करने के लिए तबदीली को Undo करें अब File Save करें Toolbar पर Save the Current File के बटन पर क्लिक करें इसके साथ हम इस टिटोरियल के आखिर में आ गये हैं इसका खुलासा करते हैं इस टिटोरियल में हमने सीखा कैसे मौजूदा फाइल को खोलें डिस्पले एरिया में टेक्स्ट कैसे जूडें और एडिट करें अबजेक्ट्स को कैसे मुन्तखब, मूव, फिलिप और रोटेट करें और Align यानि सीध में लाएं अबजेक्ट्स को कैसे Cut, Copy, Paste और Delete करें एक मश्क के तौर पर Eraser Tool इस्तमाल करें और N-Octane Structure को N-Pentane में तबदील करें N-Hexane Structure को Ethane में तबदील करें तफ्वीज का Output इस तरह नजर आना चाहिए इस URL पर दस्तियाव वीडियो देखें ये Spoken Tutorial Project का खुलासा करता है अच्छी बैंड वीडिट न मिलने पर आप इसे डाउनलोड करके भी देख सकते हैं Spoken Tutorial Project टीम Spoken Tutorials का इस्तमाल करते हुए वर्ग्शॉप्स भी चलाती है और ओनलाइन टेस्ट पास करने वालों को सनद देते हैं मजीद मालूमात के लिए Contact at Spoken-Tutorial.org पर लिखें Spoken Tutorial Project Talk at Teacher Project का हिस्सा है इसे हिंदुस्तान की हकुमत के MHRD के ICT के जरिये कौमी खौंदगी मिशन की हिमायत हासल है इस मिशन पर मजीद मालूमात दर्ज़े लिंक पर दस्तियाब है इस सिक्रिप्ट का तर्जमा और सदाबंदी मैंने यानि वजहत अहमद ने की है शरीक होने के लिए आपका शुक्रिया